मेष राशि मई 2020 में होंगे धनवान। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मेष राशि के बारे में। मई 2020 का महीना आपकी किस्मत को पूरी तरह बदलने वाला है। मई के महीने में आपकी किस्मत पूरी तरह चमकने वाली है। इस महीने में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिलने वाला है। माँ लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर केवल आप ही की राशि पर होने वाली है। दोस्तों, आपको बता दें कि मई के महीने में गोचर में ग्रहों की स्थिति इस प्रकार बनेगी कि इस महीने में आप मालामाल होने वाले हैं। इस महीने में माता रानी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होने वाला है और आप धनवान बनने वाले हैं। दोस्तों, माता रानी के आशीर्वाद से कोरोना वायरस जैसी विश्वव्यापी महामारी का अंत जड़ से होने वाला है। दोस्तों, इस महीने की शुरुआत से ही आपको सकारात्मक परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि 4 मई से आपकी राशि के स्वामी मंगलदेव का महापरिवर्तन होने वाला है। 4 मई से मंगलदेव अपनी चाल बदल रहे हैं और मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में आपके लाभ स्थान में 11वें भाव में प्रवेश करने वाले हैं। दोस्तों, मंगल के इस राशि परिवर्तन के साथ ही इस महामारी का अंत हो जाएगा, क्योंकि मंगल के राशि परिवर्तन से मंगल और शनि की युति समाप्त होगी और इस महामारी को जड़ से खत्म करने वाली दवा का आविष्कार होगा। दोस्तों, आपको बता दें कि मंगल देव आपकी राशि के स्वामी हैं, आपके प्रथम भाव के स्वामी और आपके अष्टम भाव के स्वामी मंगल देव अब लाभ स्थान में एकादश भाव में जाने वाले हैं। दोस्तों, मंगल का यह राशि परिवर्तन आपकी सेहत में बहुत बड़ा सुधार लाने वाला है, आपके अंदर जोश और उत्साह को भरने वाला है और आपके अंदर काम करने की ताकत को भी बढ़ाने वाला है। दोस्तों, मंगल का यह राशि परिवर्तन आपकी सोच को सकारात्मक करेगा, एक पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर भर देगा और मंगल का यह राशि परिवर्तन आपको बहुत बड़ी मात्रा में धन लाभ के साथ साथ मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा भी देगा। दोस्तों, इस समय में आपको फेमस होने के बहुत से मौके मिलेंगे और आपको आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। आप अपनी जॉब में प्रमोशन तक हासिल कर पाएंगे और अपने व्यापार कारोबार में बड़ी सफलता हासिल करेंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि इस महीने में गुप्त धन मिलने की संभावनाएं भी प्रबल हो जाएंगी। व्यापार से मंदा खत्म होगा और तेजी की शुरुआत होगी और बड़ी तेज रफ्तार से आपके पास धन आने लगेगा। कारोबारी गतिविधियां तेज गति से आगे बढ़ेंगी, क्योंकि इस महीने 9 मई को बुध मेष राशि से वृषभ राशि में आपके धन के भाव में प्रवेश करने वाले हैं और 14 मई को सूर्यदेव मेष से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। दोबारा 25 मई को बुध का राशि परिवर्तन वृषभ राशि से मिथुन राशि में आपके दूसरे भाव से तीसरे भाव में होगा। दोस्तों, इस महीने में अधिकतर ग्रह आपके धन भाव से गोचर करेंगे। अधिकतर ग्रह आपके भाग्य स्थान से, आपके कर्म के स्थान से और आपके लाभ स्थान से गोचर करने वाले हैं, जिस वजह से आपको अच्छी सेहत, नौकरी में तरक्की, घर परिवार में सुख शांति, वैवाहिक जीवन में खुशियां, प्रेम संबंधों में मिठास दोबारा लौट आएगी और विद्यार्थियों को शिक्षा में बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से सब कुछ आपके लिए बदलने वाला है और कई तरह की खुशियां आपको मिलने वाली हैं। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिखें।